इस मकर संक्रांति मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ shakkarpare ki recip. इन शक्कर पारे को बिल्कुल नए अंदाज में बनाएंगे और बहुत ही क्रिस्पी और कम चीनी वाले आपके शक्कर पारे बनके तैयार हो जाएंगे और खाने में इतने ज़्यादा स्वादिष्ट लगेंगे कि आपने इन्हें एक बार बनाया तो बार-बार बनाएंगे, क्योंकि इस मिठाई को आप महीनों खा सकते हैं, जल्दी ख़राब नहीं होती है, एकदम क्रिस्पी करारी सी बनती है। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए एक कप मैदा ली है। आप यहाँ पे गेहूं के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर शक्कर पारे जो है ना मैदा से ज़्यादा अच्छे बनते हैं, लेकिन आप इसमें सूजी भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे आधे कप इसमें सूजी ऐड कर दी है और दोनों चीज़ों को हमने इस तरह से डाला और इसे मिला लिया, क्योंकि इसी से हमारे शक्कर पारे बढ़िया से बनने वाले हैं। यहाँ पे एक चुटकी के करीब यहाँ पे नमक ऐड करेंगे, क्योंकि हम मीठा बना रहे हैं तो थोड़ा सा यहाँ पे नमक का फ्लेवर दे देंगे ए, मीठे को बैलेंस करने के लिए, क्योंकि पिछले बार मैंने नहीं डाला था नमक, तो मेरी बेटी कह रही थी कि मम्मी थोड़ा सा इसमें नमक डालिए तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगेंगे, और वाकई ये उतने ही टेस्टी बने जितने पहली बार बने थे। तो बस इसमें हमने डाला है ये एक तिहाई कप घी। यहाँ पे आप घी का इस्तेमाल कर सकते हैं, डालडा का, रिफाइंड का, जो भी आप डालना चाहें, एक तिहाई कप ही आपको डालना है। एकदम मेजरमेंट पूरा एकदम परफेक्ट है और इसे हाथों से अच्छे से मिक्स करना है। सबसे अच्छा मोयम होता है घी का या डालडा का, क्योंकि इससे जो है शक्कर पारे बहुत ही करारे और क्रिस्पी बनते हैं। अब इसे मोयम को हाथों से अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है और इस तरह से इसका लड्डू सा बांधेंगे। एकदम मतलब इजी तरीके से ये लड्डू जो है बनना चाहिए। साथ में आपको पानी लेना है और इसे डालकर इसका एक सॉफ्ट आटा लगा के तैयार करना है। आटा को हम टाइट नहीं लगाएंगे, सॉफ्ट लगाएंगे जैसे रोटी के लिए लगाते हैं, क्योंकि हमने इसमें सूजी डाली है तो ये जब फूलेगी तो आटा हल्का सा टाइट अपने आप ही हो जाएगा। और सॉफ्ट का मतलब ये नहीं है कि एकदम गीला कर दें आप, थोड़ा सा ही सॉफ्ट हमें इस आटे को लगाना है। तो बस इस तरह से मैं अच्छे से सॉफ्ट आटा इसका लगा के तैयार कर रही हूँ। कुछ इस तरह से ये आटा लग गया है। लास्ट में आप तेल या घी लगाकर हाथों से अच्छे से इसे मसल सकते हैं और डो को आप इसे रेस्ट के लिए भी छोड़ सकते हैं। मैंने क्या किया, ये डो बनाने के बाद पाँच मिनट ऐसे ही छोड़ दिया था और पाँच मिनट बाद ही आपको इसको दोबारा से मसल के तैयार करना है। तो पाँच मिनट हो गए हैं, ये डो काफ़ी सेट हो गया है, तो मैंने इसे निकाल लिया है और इस तरह से इसकी चार लोइयां बना के तैयार की हैं। बहुत बड़ी नहीं है पर रोटी से ये डबल है, ये देखने में भी पता चल रहा होगा आपको।
अब हम तेल या घी कुछ भी लगा लेंगे और बेलन की सहायता से इसे बेल के तैयार करेंगे। तो जैसे रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा सा हमें इसे मोटा रखना है, एकदम पतला नहीं। मैं आपको पास से दिखा रही हूँ कुछ इस तरह से, एकदम पतला भी नहीं रखा है। और ये चाकू का बिल्कुल नोक होती है ना किनारा, इसी से आप इस तरह से कट लगाएंगे, बहुत ही जल्दी ईजिली ये कट लग जाएंगे। और बस इस तरह से मैं पतले पतले छोटे छोटे शक्करपारे बनाऊंगी ताकि अच्छे से ये सिक पाएँ और अच्छे से ये क्रिस्पी हो पाएँ। तो इस तरीके से मैं नए डिज़ाइन के शक्करपारे बना रही हूँ। बहुत ही इजी बन जाते हैं। पहले मुझे भी लग रहा था बहुत ही टाइम लगेगा, लेकिन जब मैंने इन्हें बनाना शुरू किया तो ये इतनी जल्दी बनके तैयार हो गए हैं। लास्ट में इनमें पानी ज़रूर लगा दीजिए ताकि ये कढ़ाई में खुले नहीं। तो मैंने लास्ट में इसमें पानी लगाती गई हूँ और इसे फोल्ड करती गई हूँ। फोल्ड करने में भी बिल्कुल समय नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी ये फोल्ड हो जाते हैं और देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। एकदम नई डिज़ाइन है। देखें इस तरह से मैंने बना के सारे तैयार कर लिए हैं। लास्ट में उंगली से इस तरह से फेरेंगे तो जो लास्ट वाला पार्ट है वो अच्छे से चिपक जाएगा। तो देखें इस तरह से मैंने लास्ट में कर दिया है। अब एक और तरीका मैं आपको बता रही हूँ, वो भी बहुत ही इजी है इसी तरह की डिज़ाइन का। तो चाहो तो उस तरीके से भी बना सकते हो। पहले हमें क्या करना है, इनको निकाल लेना है और लोई को फिर से लेना है और इसे बेल के तैयार करना है, जैसे अभी रोटी बेल के तैयार की थी। बहुत ही इजी तरीका है, इससे इजी तरीका हो ही नहीं सकता शक्करपारे बनाने का। और मकर संक्रांति भी आ गई है तो इस मिठाई को आप स्टोर कर पाएंगे, बाद में भी आराम से खाते रहेंगे क्योंकि ये महीनों ख़राब नहीं होने वाली रेसिपी है और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। आप देखिए इस तरह से कट लगा लीजिए और बीच में सारे में पानी कुछ इस तरह से हाथ से फेर दीजिए, तो आपको बार-बार पानी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरीके से भी आप जल्दी जल्दी फोल्ड कर पाएंगे। और देखें ये सारे मेरे बनके तैयार हो गए हैं। तो चलिए तेल गरम करने के लिए रख देते हैं। तेल को मीडियम गरम करेंगे। देखें ऐसा नहीं करना है कि एकदम तेल बहुत ज़्यादा गरम हो जाए और जैसे ही हम डालें वैसे ही ये सिक्के निकल आएँ, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। धीमी आंच में कुछ इस तरह से आपको डालना है ताकि ये अंदर तक क्रिस्पी हो पाएँ और खाने में भी स्वादिष्ट लगे। तो देखें अब हमने क्या किया, इसे इस तरह से चला दिया है थोड़ा सा, और एक बार में आप जितने चाहे डाल सकते हैं क्योंकि इनके खुलने के कोई चांस नहीं रहते, ये जल्दी खुलते नहीं हैं, बहुत ही अच्छी बनके तैयार होते हैं। अब देखिए इनको कलर चेंज होने तक हमें तलना है, तो इस तरह से हम घुमाते जाएंगे ताकि ये चारों तरफ अच्छे से सिक जाएं। बहुत ही बढ़िया ये शक्करपारे बनके तैयार हुए हैं। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आप सबको पसंद आई होगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
और बस इस तरह से मैंने देखें अब इनको कलर चेंज होने तक सेक के तैयार कर लिया है। बहुत ही प्यारा कलर आ गया है, अच्छे से ये क्रिस्पी दिख रहे हैं और इनको निकाल लेते हैं। तो इसी तरह से अब बाकी के भी सेक लेंगे। देखें बिल्कुल भी एक भी नहीं खुले हैं, बहुत ही बढ़िया ये सिक्के तैयार हो गए हैं। इससे आप बेफिक्र रहिए कि कढ़ाई में खुलेंगे, बहुत ही अच्छे बनेंगे। और इसमें सूजी वगैरह डाली है तो ये तेल भी ज़्यादा नहीं पीते हैं, कम तेल में ही सिक्के तैयार हो जाते हैं। तो देखें इस तरह से मैंने सारे सेक के तैयार कर लिए हैं और इनको ठंडा होने देते हैं। ठंडे होने के बाद देखें कुछ इस तरह से ये दिखेंगे और बहुत ही क्रिस्पी है। मैं आपको तोड़ के दिखा दे रही हूँ, कुछ इस तरह से बन गए हैं। अब एक पैन ले लीजिएगा और यहाँ पर हम चाशनी बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने पैन में आधे कप चीनी डाली है। अगर आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो चीनी थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं और जितनी चीनी थी उससे आधा पानी डालना है, एक चौथाई कप, क्योंकि हमें यहाँ पे पानी ज़्यादा नहीं डालना है। अगर हमने पानी ज़्यादा डाला तो हमें चाशनी को बहुत देर तक पकाना पड़ेगा। अगर हम कम पानी डालेंगे तो हमारी गाढ़ी चाशनी हमें चाहिए है तो ये जल्दी बन जाएगी, क्योंकि यहाँ पे हमें एकदम गाढ़ी चाशनी चाहिए है। कुछ इस तरह से देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ चम्मच में ये कितनी ज़्यादा गाढ़ी है। इस पे, इसे प्लेट पे गिराइएगा तो ये बहनी नहीं चाहिए, कुछ इस तरह से गाढ़ी चाशनी होनी चाहिए शक्कर पारे बनाने के लिए। आप अपनी उंगलियों से भी आप चेक कर सकते हैं इसको तार बना के देख के। तो यहाँ पर आपको दो तार की चाशनी इसके लिए चाहिए पड़ती है। तो देखें ये चाशनी जो है एकदम परफेक्ट बन के तैयार हो गई है, बहुत ही अच्छी सी दिख रही है। अब हम इसे इस तरह से चला देंगे गैस बंद करने के बाद, ताकि हल्का सा इसमें दाना सा बनने शुरू हो जाए। अब मैं इस तरह से दो मिनट के लिए चला रही हूँ और थोड़ा सा ये चाशनी ठंडी हो जाएगी तो हम जब शक्कर पारे इसमें डालेंगे तो वो सॉफ्ट नहीं होंगे। अब इसे हल्की सी ठंडी करने के बाद चाशनी को जल्दी से डाल देंगे और चला देंगे ताकि चाशनी सारे शक्करपारे में लग जाए, कुछ इस तरह से। अब ये शक्करपारे चिपके नहीं तो मैं एक और आपको बताती हूँ, इनको आपको प्लेट में कुछ इस तरह से फैला देना है तो ये एक दूसरे में चिपकेंगे नहीं, अलग-अलग रहेंगे और देखने में भी बहुत ही सुंदर दिखेंगे। तो बस इस तरह से मैंने सारे फैला के तैयार कर दिए हैं और देखें ये धीरे-धीरे करके सूखना शुरू हो गए हैं। अब ये सूख गए हैं, अभी अभी इनको और छोड़ेंगे तो और भी ज़्यादा ये सूख जाएंगे, आपको दिखने से पता चल रहा होगा। अच्छे से शक्करपारे हमारे बनके तैयार हो गए हैं, बहुत ज़्यादा चीनी भी नहीं लगी है, एकदम करारे और क्रिस्पी बने हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो रेसिपी को लाइक ज़रूर करिएगा आप लोग।